वहियारो राम राम हम शिवांगी तिवारी आप सबय जनन के बीश में गुंदील खन चुपल के माध्योंग से एक बार फिर से जुड़े हैं हमने रानी लच्वी बाई जी की कहानी की पिशली कड़ी में रानी महल के बारे में आप सबय जनन का बतावे को प्रयास करो तो आज हम आप सबय जनन का बता रहें रानी लच्वी बाई जी की मलमर की साड़ी की कहानी और रानी की घुर्चवार की कहानी रानी लच्वी भाई सामियानी के एक कौने में एक पर्द के पीछे बैठें अचानक रानी के दत्तक पुत्र दामोदन ने वो पर्दा हटा दो वो ही समय पर लेक की नजर रानी के ऊपर गई और बाद में रेनर जैरोस ने एक किताब लिखी किताब को नाम हतोत रानी आप जासी रैविल अगेंस्ट किताब में रेनर जैरोस ने जोन लेक खा कहद भई बताओ है कि रानी मध्यमकत की तगड़ी महिला दे अपनी यूबवस्ता में उनको चहरा बहुत सुन्दर रहु हुई है लेकिन अबे भी उनको चहरा को जो आकर्शन है तो वो कम है एक चीज जो थोड़ी अच्छी नहीं लगी वो उनको चहरा जो है जरूरत से जादा गोल तो हाँ उनकी आखें बहुत सुन्दर थी और नाग भी काफी नाजब थी उनको रंग बहुत गुरू नहातो उनने एक भी जिवन नई पहन रखो तो सिवाए सोने की बालियन थी उनने सफेद मलमल की साड़ी पहन रखी थी जी में उनको सरी को रिखांकन साब दिखाई देरो जो चीज उनके व्यक्तित का थोड़ो बिगाड़त थी बाहती उनकी फटी वई आबाज आप सबही जननखा रानी के घुड़सवार की कहानी बताएं कि बरहाल कैप्टन रोडरिक बिक्स ने तै करो कि भी खुद आँगे जाके रानी पे बार करवे की कोशिश करें लेकिन जब जब पे आशो करवों चाह रहे थे रानी के घुड़सवार उन्हें घेर के उन पे हमला कर देते उनकी पूरी कोशिश थी कि भी उनको ध्यान भंग कर दे कच्छू लोगन खा घायल करवे और मारवे के बाद रोडरिक ने अपने घोड़ी को एड लगाई और रानी की तरफ बढ़े वही समय अचानक रोडरिक के पीछे से जनरल रोज की अत्यनत निपन उट की टुकडी जो हती उन्हें एंट्री लगी इटुकडी का रोज ने रिजर्ब में रखो तो एको इस्तमाल बे जवाबी हमला करवे के लाने करवे वाले हते और टुकडी की अचानक लड़ाई में कूंदवे से बिटिस खेमे में फर से जान आगे रानी फोरण भाप गई और उनके सैनिक मैदान से भागे नहीं लेकिन धीरे-धीरी उनकी संख्या जो है कम हो जाहती रानी लच्षी वाई की मलमल की साड़ी और घुर सवार की कहानी अगली कड़ी में हम आप सबई जनन का बतावी बिटिस सैनिक की कहानी बिटिस सैनिक की बारे में बतावी को प्रयास कर भी इपूरी कहानी का देख भी किलाने पूरी कहानी का सुन भी किलाने बने रहे सिर्फ बंदिल खंच टुपल पर श्वागी तिवारी के साथ जैराम जी